स्वागत है दोस्तों आपका हमारे YouTube channel invest Adda में। दोस्तों नौ हज़ार दो सौ पचास रुपये की फिक्स्ड इनकम हर महीने आपके बैंक खाते में। तो दोस्तों आपके लिए ये scheme कैसी रहेगी? जी हाँ दोस्तों, हर आदमी एक इनकम अपनी शुरू करना चाहता है, चाहे से आप जॉब के साथ शुरू करें या फिर अगर आप कोई बिजनेस करते हैं तो उसके साथ आपको हर महीने कुछ ना कुछ इनकम होती रहती है। लेकिन दोस्तों अगर आपके पास एक साथ कहीं से थोड़े से पैसे आए हैं तो उसे भी आप निवेश करके अपने लिए हर महीने नौ हज़ार दो सौ पचास रुपये की इनकम शुरू कर सकते हैं। और यहाँ पर आपको जो बेनिफिट है वो किसी भी scheme से ज़्यादा मिलने वाला है। ऐसा इसलिए है क्योंकि दोस्तों पिछले तीन साल से बैंक की जो ब्याज दर है उनमें काफ़ी कटौती हुई है और अब आपको ज़्यादा से ज़्यादा बैंक में पाँच से लेकर छः फीसदी तक की ब्याज दर मिलती है। जबकि जो scheme हम लेकर आए हैं वो है mutual funds की scheme और उसके अंदर आपको बैंक एफडी से दुगने से लेकर तीन गुना तक रिटर्न आराम से मिल सकता है। तो आज हम इस वीडियो में इस scheme के बारे में पूरी बेसिक जानकारी के साथ बात करेंगे और साथ के साथ कैलकुलेशन करके समझेंगे कि कैसे इसके अंदर आप एक बार पैसे निवेश करके नौ हज़ार दो सौ पचास रुपये की इनकम शुरू कर सकते हैं। उससे पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है दोस्तों, हमारी इस वीडियो को एक लाइक ज़रूर करें। दोस्तों सबसे पहले हम बात करते हैं scheme के रिटर्न के बारे में। अगर हम scheme के ऑल टाइम के रिटर्न की बात करें तो scheme ने 14.18% का रिटर्न दिया है। पाँच साल की बात की जाए तो scheme ने 11.36% का रिटर्न दिया है। अगर पिछले तीन साल की बात करें तो scheme का रिटर्न 13.91% का है। दोस्तों एक साल की अगर हम बात करें तो scheme ने 9.73% का रिटर्न दिया है और सबसे इम्पोर्टेंट अगर हम छः महीने के रिटर्न की बात करें तो माइनस फाइव पॉइंट वन फाइव परसेंट का है। दोस्तों ये एक mutual funds की scheme है जिसका नाम है H D F C flexi cap fund. इसका जो पैसा है वो स्टॉक मार्केट के अंदर बेहतरीन क्वालिटी की कंपनीज के अंदर निवेश किया गया है। दोस्तों छः महीने के रिटर्न की अगर हम बात करें तो ये जानना आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है, क्योंकि mutual funds के अंदर जब भी आप निवेश करते हैं तो आपको हमेशा एक ऐसा ही टाइम चुनना चाहिए जब स्टॉक मार्केट के अंदर या फिर mutual fund scheme के अंदर करेक्शन का मोड हो। उसके बाद यहाँ पर निवेश करते हैं तो आप शॉर्ट टर्म में भी एक बढ़िया प्रॉफिट बना सकते हैं। और दोस्तों mutual funds का सारा पैसा स्टॉक मार्केट के अंदर ही निवेश किया जाता है। अगर हम बात करें कि कैसे इसके अंदर आपको निवेश करना है तो दोस्तों mutual funds के अंदर आप तीन तरह से निवेश कर सकते हैं। पहला होता है SIP यानी कि सिस्टमैटिक इन्वेस्टमेंट plan. इसके अंदर आप थोड़े-थोड़े पैसे निवेश करके एक बड़ा फंड बना सकते हैं। दूसरा होता है लमसम, इसमें आप एफडी की तरह एक बार पैसे निवेश करके एक फंड बनाते हैं। और तीसरा ऑप्शन mutual funds के अंदर होता है SWP plan का, यानी कि सिस्टमैटिक विड्रॉवल plan का। इसके अंदर दोस्तों आप एक बार पैसे निवेश करके अपने लिए हर महीने एक इनकम शुरू कर सकते हैं। दोस्तों यहाँ पर अगर हम बात करें scheme के एनएवी की यानी नेट एसेट वैल्यू की, तो यह है one thousand fifty one rupees seventy seven पैसे का। दोस्तों एनएवी होता है mutual fund scheme का यूनिट प्राइस। जो भी पैसे आप इसके अंदर लमसम निवेश करेंगे और जो एनएवी का प्राइस होगा उसके हिसाब से ही आपको यूनिट लॉट की जाएंगी।
बात करें हम रेटिंग की तो टू है और scheme का फंड साइज छब्बीस हज़ार पाँच सौ ग्यारह करोड़ रुपए है, यानी इतने पैसे लोगों ने इस mutual fund scheme के अंदर निवेश किए हुए हैं। दोस्तों अगर हम बात करें यहाँ पर होल्डिंग की कि आपका जो पैसा है वो किन स्टॉकों में अंदर निवेश किया गया है, तो यहाँ पर आपका पैसा State Bank of India, ICICI Bank, Infosys, Reliance Industry, HDFC Bank, ITC, NTPC, Coal India, जो दोस्तों बेहतरीन कंपनी है उनके अंदर आपका पैसा निवेश किया गया है। अगर हम दोस्तों बात करें यहाँ पर एक्सपेंस रेशियो की तो ये भी कम है 1.06% का। दोस्तों एक्सपेंस रेशियो होता है mutual fund scheme का खर्चा, जो भी पैसे आप इसके अंदर लमसम निवेश करेंगे और जो एक्सपेंस रेशियो होगा इतने परसेंट पैसे काटने के बाद जो करंट एनएवी का प्राइस होगा उसके हिसाब से आपको यूनिट अलॉट की जाएंगी। दोस्तों अगर हम बात करें यहाँ पर फंड मैनेजमेंट टीम की तो इस फंड को मैनेज कर रहे हैं प्रशांत जैन 2013 से और प्रिया राजन 2022 से। दोस्तों किन स्टॉकों के अंदर आपके पैसे को निवेश करना है और कब वहां से निकालना है ये सब कुछ मैनेजमेंट के तहत ही डिसाइड किया जाता है। दोस्तों अगर हम बात करें यहाँ पर HDFC mutual fund house की तो इंडिया में सेकंड नंबर पर रैंक है। कंपनी स्टार्ट हुई थी 10 दिसंबर 1999 को और कंपनी के पास जो एयूएम है यानी कि एसेट अंडर मैनेजमेंट वो करीब चार लाख उनतालीस हज़ार नौ सौ उनतालीस करोड़ रुपए है, यानी इतने पैसे लोगों ने अलग-अलग स्कीमों के अंदर HDFC mutual fund house के साथ निवेश किए हुए हैं। दोस्तों ये तो बात हुई scheme की। इस scheme का जो रिटर्न है एनुअली वो है यहाँ पर 14.18% का, जबकि पिछले छः महीने में 5% की गिरावट आ चुकी है। लेकिन दोस्तों यहाँ से भी अगर आपको सिर्फ 14% का भी रिटर्न मिलता है, जो कि किसी भी mutual funds के अंदर कोई ज़्यादा बड़ी बात नहीं है, 14% का रिटर्न एनुअली। यहाँ पर दोस्तों अगर आप हर महीने इनकम शुरू करते हैं नौ हज़ार दो सौ पचास रुपये की, तो यहाँ पर कितने पैसे जमा करने हैं और जो पैसे आप जमा करेंगे उनका क्या होगा, चलिए अब हम इसे एक बार कैलकुलेशन के साथ भी समझते हैं। दोस्तों यहाँ पर अगर आप एक बार निवेश करते हैं आठ लाख रुपये और अपने लिए हर महीने इनकम शुरू करते हैं यानी पे आउट लेते हैं नौ हज़ार दो सौ पचास रुपये का, रिटर्न हमने एक्सपेक्ट किया है आने वाले टाइम में 14% का। इस पैसे को अगर आप यहाँ पर तीन साल के लिए निवेश करते हैं तो नौ हज़ार दो सौ पचास रुपये के हिसाब से आपको तीन साल के अंदर तीन लाख तैंतीस हज़ार रुपये का पे आउट मिलेगा और आपके यहाँ पर जो आठ लाख रुपए हैं वो भी यहाँ पर करीब सात लाख उनासी हज़ार पाँच सौ बीस रुपये बचेंगे। दोस्तों इस पैसे को अगर आप यहाँ पर निवेश करते हैं पाँच साल के लिए तो नौ हज़ार दो सौ पचास रुपये की इनकम के हिसाब से आपको पाँच साल के अंदर पाँच लाख पचपन हज़ार रुपये का पे आउट मिलेगा और जो आपके आठ लाख रुपए हैं वो भी यहाँ पर करीब सात लाख साठ हज़ार छः सौ तैंतालीस रुपये बचेंगे। दोस्तों इस पैसे को अगर आप निवेश करते हैं यहाँ पर दस साल के लिए तो दोस्तों यहाँ पर नौ हज़ार दो सौ पचास रुपये हर महीने के हिसाब से दस साल के अंदर आपको ग्यारह लाख दस हज़ार रुपये का पे आउट मिलेगा और आपके जो आठ लाख रुपए हैं वो भी यहाँ पर फाइनल वैल्यू उसकी होगी करीब छः लाख चौरासी हज़ार आठ सौ पैंसठ रुपये की। अगर आप इस पैसे को निवेश करते हैं यहाँ पर पंद्रह साल के लिए तो दोस्तों नौ हज़ार दो सौ पचास रुपये हर महीने के हिसाब से आपको यहाँ पर सोलह लाख पैंसठ हज़ार रुपये का पे आउट मिलेगा और आपके जो आठ लाख रुपए हैं उसके बाद भी आपके पास करीब पाँच लाख अड़तीस हज़ार नौ सौ साठ रुपये मिलेंगे। अगर आप इस पैसे को यहाँ पर निवेश करते हैं बीस साल के लिए तो दोस्तों यहाँ पर नौ हज़ार दो सौ पचास रुपये के हिसाब से आपको करीब बाईस लाख बीस हज़ार रुपये का पे आउट मिलेगा और उसके बाद भी आपके जो आठ लाख रुपए हैं उसमें से करीब आपको दो लाख अट्ठावन हज़ार तैंतीस रुपये वापस मिल जाएंगे। दोस्तों इस पैसे को अगर आप यहाँ पर बाईस साल के लिए निवेश करते हैं तब भी आपको यहाँ पर नौ हज़ार दो सौ पचास रुपये के हिसाब से चौबीस लाख बयालीस हज़ार रुपये का पे आउट मिलेगा और आपके जो आठ लाख रुपए हैं वो भी यहाँ पर आपको जो वापस मिलेंगे करीब बयासी हज़ार नौ सौ उन्नीस रुपये। दोस्तों ये तो बात हुई scheme के रिटर्न की सिर्फ चौदह परसेंट की, जबकि अगर यहाँ पर scheme रिटर्न आपको एक परसेंट ज़्यादा देती है यानी पंद्रह परसेंट का, तो दोस्तों यहाँ पर सिर्फ एक परसेंट रिटर्न के हिसाब से ही आपके जो आठ लाख रुपए हैं, आठ लाख जो है आपके वो यहाँ पर बढ़कर आपको वापस मिलेंगे करीब दस लाख चौदह हज़ार आठ सौ उनासी रुपये। तो दोस्तों यहाँ पर इस scheme के अंदर अगर आप लॉन्ग टाइम के लिए नौ हज़ार दो सौ पचास रुपये की इनकम शुरू करना चाहते हैं तो इस scheme के अंदर आप अपने पैसे को कई गुना तक यहाँ पर प्रॉफिट हासिल कर सकते हैं। जबकि अगर आप इसी पैसे को पोस्ट ऑफिस की एम I S scheme या फिर किसी और scheme में निवेश करते हैं तो आपको ज़्यादा से ज़्यादा वहाँ पर पाँच से लेकर छः फीसदी तक की ब्याज दर मिलता है। लेकिन दोस्तों आपको यहाँ पर एक बात ध्यान ज़रूर रखनी है, mutual funds के अंदर आप जो पैसा निवेश करते हैं वो स्टॉक मार्केट के अंदर निवेश किया जाता है, इसलिए यहाँ पर आपके पैसे पर पूरा रिस्क होता है। तो अगर आप mutual funds के अंदर SWP plan में निवेश करते हैं तो अपने फाइनेंशियल एडवाइज़र से भी सलाह ज़रूर ले लें। दोस्तों इस वीडियो से रिलेटेड अगर आपका कोई भी क्वेश्चन होता है तो हमें ज़रूर बताएं। वीडियो अगर आपको पसंद आती है तो लाइक करें, शेयर करें और हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।